अस्थमा, अस्थमा को अस्थमा और एस्थमा दोनों ही तरह से प्रोनाउंस किया जाता है। आप जैसे भी कंफर्टेबल हो प्रोनाउंस कर सकते हैं। Asthma ka hindi meaning दमा, श्वास रोग, सांस की बीमारी। अस्थमा का English meaning a condition in which a person's airways become inflamed, narrow and swell and produce extra mucus which makes it difficult to breathe. Asthma एक ऐसी स्थिति है जिसमें किसी व्यक्ति का जो सांस लेने का रास्ता होता है उसमें सूजन पड़ जाती है, सूजन आ जाती है अंदर की ओर, जिसके कारण जो सांस लेने का रास्ता होता है वो सकरा हो जाता है। और इसी के साथ साथ जो एयरवेज है, मतलब कि सांस लेने का रास्ता है, उसमें म्यूकस बन जाता है, बलगम बन जाता है और इन सभी के कारण सांस लेने में दिक्कत आती है। तो चलिए अस्थमा से रिलेटेड कुछ सेंटेंसेस देखते हैं जिससे कि ये वर्ड और क्लियर हो जाए और हमारी मेमोरी में हमेशा के लिए फिट हो जाए। Asthma is an illness related to breathing. Asthma सांस से जुड़ी एक बीमारी है। Stress can bring on an asthma attack. तनाव से अस्थमा का दौरा पड़ सकता है। तो उम्मीद करता हूँ अस्थमा का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। ऐसी ही और वीडियोस के लिए प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you, have a nice day, bye bye, take care. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।